हे एवरीवन, सो ये वीडियो में हम लोग बात कर लेते हैं नया टोयोटा का जो Urban Cruiser है उसका एमआईडी से आप डोर्स पे क्या-क्या कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। सो, इसको कैसे करना है मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर देता हूँ। एमआईडी के customization in the sense speed sensing door lock कैसे एंगेज करना है, कैसे डीएक्टिवेट करना है, सिमिलरली की से चारों डोर कैसे अनलॉक करना है, और अगर आपको नहीं चाहिए तो सिर्फ एक डोर ड्राइवर डोर कैसे लॉक अनलॉक करना है, ये सारी चीजें हम लोग समझ लेते हैं। तो डोर के सेटिंग में जाने के लिए सबसे पहले आपको देखना है ये जो राइट साइड का लीवर यहाँ पे दिख रहा है, ये लीवर को आपको लॉन्ग प्रेस करना है। जब आप इस लीवर को लॉन्ग प्रेस करेंगे जैसा अभी मैं कर रहा हूं, तो आप देख सकते हैं डोर का सेटिंग आपके सामने ओपन हो गया एमआईडी पे। इस लीवर को आपको वापस से एक बार प्रेस करना है। तो जब आप इसे प्रेस करेंगे तो सबसे पहले आपको दिखेगा D1। D1 पे आपको इस लीवर को वापस से एक बार प्रेस करना है। D1 में आपको दो चीजें दिख रही है, SL1 और SL2। सो जो SL1 है इस पे आप नोटिस कर सकते हैं कि SL1 पे आप देख रहे हो कि आपको AB लिखा है। AB का मतलब करंट अवेलेबल है और करंटली SL1 में सेटिंग अभी अवेलेबल है। सो SL1 क्या है मैं आपको बता देता हूं। जब आप आपकी चाबी से अनलॉक करेंगे की से, जो रिमोट की है, तो SL1 पे चारों डोर एक साथ अनलॉक हो जाएंगे। लेकिन अगर आप SL2 का सेटिंग सेव करके रखें, अभी आप देख सकते हैं जैसे मैंने SL2 पे से, सेव कर लिया है, ठीक है, इसके लिए आपको SL2 पे AB लिख के आ रहा है। तो इसका मतलब ये होगा जब आप अपने रिमोट की से अनलॉक करेंगे तो सिर्फ ड्राइवर का डोर अनलॉक हो जाएगा और बाकी जो तीन डोर्स है वो लॉक रहेंगे। तो आपके यूज के हिसाब से अगर आप फैमिली के साथ ट्रेवल करते हैं तो आप SL1 में सेटिंग सेव कर सकते हैं, और अगर आप अकेले ट्रेवल करते हैं, आपको सिर्फ ड्राइवर डोर का काम है, तो आप SL2 पे सेटिंग को सेव कर सकते हैं। सेटिंग को सेव करने के लिए आपको अगर SL1 चाहिए तो आप अभी एंटी क्लॉकवाइज देके मैंने इसे रोटेट किया, SL1 हो गया, क्लॉकवाइज रोटेट किया तो ये SL2 पे चले गया। जो भी आपको SL1 या SL2 चाहिए, क्लॉक या एंटी क्लॉकवाइज आप इसे रोटेट करके जब प्रेस कर देंगे, अभी मैं एंटी क्लॉक करके SL1 पे जाके प्रेस कर देता हूं, तो वो वाली सेटिंग फिलहाल सेव हो जाएगी, ठीक है। अब आगे बात करते हैं हम लोग D2 पे। इसी लीवर को मैं क्लॉकवाइज रोटेट करता हूं। D2 पे क्या क्या ऑप्शन अवेलेबल है हम लोग समझ लेते हैं। D2 पे जब आप वापस से इस राइट साइड वाले लीवर को प्रेस करेंगे तो D2 पे आपको SL1 और SL2, ये देखिए SL2 और SL1 ऐसा दो सेटिंग अवेलेबल है। सो जो SL1 है इसे अगर आप सिलेक्ट करते हैं, अगर मैं अभी इसे लॉन्ग प्रे-, वापस से प्रेस करूंगा तो सक्सेस हो गया, और D2 पे आप देख सकते हैं SL1 पे AB लिख के आ गया। इसका मतलब ये है SL1, D2 SL1 का कि आपने स्पीड सेंसिंग Door Lock को बंद करके रखा है। अब 20 का स्पीड जैसे ही क्रॉस करेगा आपका गाड़ी का चारों डोर लॉक नहीं होगा। हाउएवर हम लोग सजेस्ट करेंगे ये कि आप हमेशा इस सेटिंग को D2 को SL2 पे सेव करिए, जो मैं अभी कर देता हूँ। तो इससे ये होगा कि आपकी गाड़ी का जो स्पीड सेंसिंग Door Lock है वो एक्टिवेट रहेगा और जब भी आपका व्हीकल 20 का स्पीड क्रॉस करेगा तो चारों Door Lock हो जाएंगे, जो सेफ्टी में काफी इन्हेंस कर देगा। अगर मान लीजिए कोई बच्चा वगैरह बैठा है तो डोर ओपन नहीं होंगे क्योंकि आपने उसे लॉक कर दिया है। अब जब आप आगे जाएंगे यहाँ पे D3 आपको देखने मिलेगा। D3 पे मैं वापस से ये लीवर को प्रेस करता हूँ। D3 पे आपको SL1 और SL3 ऐसा दो सेटिंग दिखेगा। अभी फिलहाल SL3 यहाँ पे एंगेज है क्योंकि आप देख सकते हैं AB मतलब अवेलेबल उस पर लिखा हुआ है। SL3 का मतलब ये होता है जब आप गाड़ी को, अ, इंजन का जो ये push start and stop button है इससे बंद कर देंगे, तो जब आप गाड़ी को बंद कर देंगे तो चारों डोर्स ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाएंगे अगर वो लॉक है। और अगर आप SL1 को सिलेक्ट कर लेते हैं, जो मैं अभी कर रहा हूं, तो इससे ये होगा कि चारों डोर इंजन बंद करने के साथ ऑटोमेटिकली अनलॉक नहीं होंगे, आपको मैन्युअली अनलॉक करना पड़ेगा। So as per your requirement again आप SL1 या SL2 जो भी आपको सेटिंग चाहिए उस पर आप सेव कर सकते हैं। मैं अभी इसे SL1 पे सेव कर दिया। अब जब आप आगे जाएंगे तो आपको ऑप्शन आता है D5 का। अब ये D5 क्या है मैं आपको बता देता हूँ। D5 में SL1 और SL2 again दो ऑप्शन अवेलेबल है। तो ये जो SL1 है इसका मतलब ये है जब आप चाबी से आपके रिमोट से गाड़ी को अनलॉक करेंगे तो अलार्म इंडिकेट करेगा, जैसा आप सुनते बीप बजता है दो टाइम कि आपके लॉक डोर्स जो है वो अनलॉक हो गए। और अगर आप SL2 पे एंगेज कर देंगे तो इससे जो की से लॉक और अनलॉक पे अलार्म बजता है वो अलार्म नहीं बजेगा। तो फिलहाल डोर्स के लिए इतने इतनी सेटिंग्स अवेलेबल है जो मैंने आपको बताया, ये मैं डिस्क्रिप्शन में लिख भी दूंगा और आप इसमें जो भी डाउट है मुझे कमेंट करके इसको क्लियर कर सकते हैं। अब वापस से आपको बैक करना है जो आपके MID पे, तो इस लीवर को आपको एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करना है। एंटी क्लॉकवाइज जब आप रोटेट कर देंगे बैक का ऑप्शन आएगा। बैक पे आपको प्रेस करके डोर पे वापस, डोर के पास वापस से इसको एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करके एंड पे इस लीवर को प्रेस कर देना है। जब आप प्रेस कर देंगे तो आपका MID का आइकन वापस से आ जाएगा। होप ये वीडियो क्लियर है। Thank you so much.